जय हिंद दोस्तों, welcome back to TubeTALK. दोस्तों नया हफ्ता चालू हो चुका है और इस हफ्ते में भी बहुत सारा कंटेंट आपको ott पर देखने को मिलने वाला है, जिसकी पूरी डिटेल अब आपको इसी वीडियो में मिलने जा रही है। इसलिए वीडियो को पूरा सुन लेना और चैनल पर अगर पहली बार आए हो तो चैनल को भाई ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इतनी डिटेल में ott पे क्या रिलीज होने वाला है इसकी इन्फॉर्मेशन मेरा चैलेंज है कि कोई भी और चैनल आपको प्रोवाइड नहीं करता। और इसके साथ साथ मैं आपको यहाँ पर यही बता दूं कि हम कवर करने वाले हैं जो रिलीजेज इस हफ्ते हो चुकी हैं और होने वाली हैं, यानी कि अभी से ही ऐसा बहुत सारा कंटेंट भी है जो आज से ही आप देख सकते हैं, आपको इंतजार नहीं करना पड़ेगा। तो आइए दोस्तों वीडियो करते हैं शुरू और सबसे पहले बात कर लेते हैं क्या कुछ रिलीज हो चुका है अभी तक ott पे। तो दोस्तों बड़ा रिलीज हो चुका है तेलुगु फिल्म उग्राम का, जो कि 2023 की एक तेलुगु एक्शन ड्रामा मूवी है, जिसे अब हिंदी डब्ड लैंग्वेज के साथ जियो सिनेमा के प्लेटफॉर्म पे संडे से रिलीज कर दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, उग्राम का जिन लोगों को इंतजार था, आप जियो सिनेमा पे जाके इस मूवी को हिंदी में देख सकते हैं, जो कि 2023 का सिनेमा रिलीज था। इसी के साथ Hindi dub of Kannada film Madagaja, Madagaja जो कि 2021 की एक एक्शन ड्रामा मूवी है, कन्नड़ा मूवी है, इसके भी हिंदी डब्ड वर्जन को अब जियो सिनेमा पे रिलीज कर दिया गया है। और इसी के साथ साथ तमिल फिल्म डॉन, जो कि 2022 की एक एक्शन ड्रामा मूवी है, इसके भी हिंदी डब्ड लैंग्वेज को अब जियो सिनेमा के प्लेटफॉर्म पे संडे से रिलीज कर दिया गया है। यानी जियो सिनेमा अब काफ़ी सारे कंटेंट को हिंदी डब्ड लैंग्वेज में रिलीज करना शुरू कर चुका है। इसी के साथ दोस्तों एक पंजाबी फिल्म जिसका नाम है मुंडा रॉकस्टार, जो कि 2024 का एक सिनेमा रिलीज था, इस मूवी को भी दोस्तों अब रिलीज कर दिया गया है प्राइम वीडियो के प्लेटफॉर्म पे। और अगर आप प्राइम वीडियो पे जाएंगे तो आपको वहां पर मुंडा रॉकस्टार मूवी मिल जाएगी, जो कि 2024 का एक पंजाबी सिनेमा रिलीज है और एक romantic drama musical drama movie है। इसी के साथ Telugu film Ram rapid action mission, ये मूवी भी 2024 की है और अब प्राइम वीडियो के प्लेटफॉर्म पे ott रिलीज हो गई है, लेकिन अफसोस इसे हिंदी में रिलीज नहीं किया गया। इसी के साथ दोस्तों एक कोरियन ड्रामा जिसका नाम है परफ्यूम, इसके सीजन 1 को दोस्तों हिंदी डब लैंग्वेज में जियो सिनेमा के प्लेटफॉर्म पे संडे से रिलीज कर दिया गया है। दोस्तों इसी के साथ एक नई सीरीज रिलीज हुई है जिसका नाम है वुमनिया, और वुमनिया सीरीज के सीजन 1 को दोस्तों रिलीज किया गया है अतरंगी सोशल के प्लेटफॉर्म पे। और मैं आपको यहाँ पे ये भी बता दूं कि ये सीरीज बेस्ड है एक एंथोलॉजी फिल्म 6 के ऊपर, जो कि 2016 में रिलीज हुई थी और अब इस मूवी से इंस्पायर्ड एक सीरीज बनी है जिसका नाम है वुमेनिया सीजन 1, जिसे अब अतरंगी सोशल पे आप जाकर देख सकते हैं। इसी के साथ ऑल्ट बालाजी पर भी एक नई सीरीज रिलीज हुई है जिसका नाम है प्यार का बाजार कारोबार। इसके सीजन 1 को दोस्तों ऑल्ट बालाजी के ऐप पे रिलीज कर दिया गया है। ऑल्ट बालाजी अब ऑल्ट इन ऐप से कहलाता है और अब आप जाएंगे तो वहां पर आपको प्यार का बाजार सीरीज देखने को मिल जाएगी, जो कि एक एडल्ट ड्रामा सीरीज है। इसी के साथ दोस्तों द वायरल फीवर की तरफ से आ रहा है वेरी पारिवारिक, इस सीरीज को दोस्तों रिलीज कर दिया गया है। वेरी पारिवारिक को सीजन 1 के एपिसोड 1 को ऑलरेडी अब द वायरल फीवर के यूट्यूब चैनल पे इसे रिलीज कर दिया गया है संडे से, और आप इसे वहां पर जाकर देख सकते हैं। और इसी के साथ monkey king the one and only, जो, जो कि 2021 की एक Chinese fantasy comedy drama movie है, इसे जियो सिनेमा के प्लेटफॉर्म पे हिंदी, तमिल, तेलुगु लैंग्वेजेस में, हिंदी डब लैंग्वेज में अब रिलीज़ कर दिया गया है। और इसी के साथ खिलाड़ी हाउसवाइफ या फिर आप उसे भामा कालम टू भी कह सकते हैं, जो कि 2024 का एक सिनेमा रिलीज़ था। ये दोस्तों वैसे तो एक तेलुगु मूवी है, लेकिन अब Aha original Telugu language movie को अब हिंदी डब लैंग्वेज में आहा वीडियो के प्लेटफॉर्म पे 5.1 ऑडियो के साथ रिलीज़ कर दिया गया है। और दोस्तों इस मूवी को एक ये crime comedy thriller drama film है भामा कालपम टू, जिसके अच्छे रिव्यूज़ आए थे और ये खिलाड़ी हाउसवाइफ नाम से अब रिलीज़ हो चुकी है। दोस्तों ये तो वो कंटेंट है जो अभी तक रिलीज़ हो चुका है। अब बात करते हैं कि आगे आपको क्या कुछ देखने को मिलने वाला है। तो दोस्तों पहले तो इमेजिनरी, जो कि एक हॉरर ड्रामा मूवी है और ब्लम हाउस की तरफ से आ रही है। ये मूवी सिनेमाज में रिलीज़ हुई थी और अपना डिजिटल प्रीमियर करने जा रही है। अब ये डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पे ट्वेंटी मार्च से वीओडी पे रिलीज़ होने जा रही है, जहां आपको रेंटल बेसिस पे इमेजिनरी मूवी देखने को मिल जाएगी। हिंदी में रिलीज होगी या नहीं अभी तक कंफर्म नहीं किया गया है। इसी के साथ Testament the story of Moses, जो कि एक Netflix original three part historical docu drama series है, इसे नेटफ्लिक्स पे हिंदी और इंग्लिश लैंग्वेज में 27 मार्च से रिलीज कर दिया जाएगा। और इसी के साथ लवर, जो कि 2024 की एक Indian Tamil language romantic drama film है, मूवी डिस्नी प्लस हॉटस्टार पे रिलीज होने जा रही है। और अच्छी बात यह है कि लवर मूवी को हिंदी, तमिल, तेलुगु, कन्नड़ा, मलयालम इन सभी लैंग्वेजेस के साथ 27 मार्च से रिलीज कर दिया जाएगा। और दोस्तों वहीं राहाल मकान कोरा, जो कि एक मलयालम मूवी है, ये भी 2024 की मूवी है जो मनोरमा मैक्स के प्लेटफॉर्म पे 27 मार्च से रिलीज हो जाएगी। इसी के साथ आपको देखने को मिलेगी रेस्ट इन पीस, जो कि एक स्पेनिश थ्रिलर मूवी है, जिसे इंग्लिश और हिंदी लैंग्वेज में नेटफ्लिक्स के प्लेटफॉर्म पे 27 मार्च से रिलीज कर दिया जाएगा। वहीं एक पंजाबी मूवी जिसका नाम है ओपरी हवा, जो कि एक मिस्ट्री ड्रामा मूवी है, इसे चौपाल टीवी के प्लेटफॉर्म पे 27 मार्च से पंजाबी लैंग्वेज में रिलीज कर दिया जाएगा। वहीं दोस्तों the spider within a spider verse story, जो कि एक सोनी पिक्चर्स की एनिमेटेड सीरीज है, इसे दोस्तों यूट्यूब के चैनल पे 27 मार्च से रिलीज किया जाएगा। और कहानी आपको थोड़ी बहुत जो है वापस Spiderman in the Spider verse में देखने को मिलेगी, लेकिन अभी तक ये क्लियर नहीं है कि इसमें ये लोग क्या रिलीज करेंगे। इसी के साथ दोस्तों बात करें अब 28 मार्च की, तो वहां रिलीज होने जा रही है हैचिंग। हैचिंग 2022 की एक फिनिश साइकोलॉजिकल ड्रामा फिल्म है, जिसे दोस्तों बुक माई शो स्ट्रीम के प्लेटफॉर्म पे 29 मार्च से रिलीज किया जाएगा हिंदी, तमिल, तेलुगु, इंग्लिश लैंग्वेजेस में। और इसे रिलीज किया जाएगा दोस्तों रेंटल बेसिस पे। और हैचिंग मूवी को अब आप देख सकते हैं दोस्तों ट्वेंटी नाइन्थ मार्च से बुक माई शो पे इंडिया में और हिंदी लैंग्वेज में इसे रिलीज़ किया जाएगा।
इसके अलावा आपको amazon prime पर एक नई हॉरर ड्रामा मिस्ट्री सीरीज़ देखने को मिलेगी जिसका नाम है इंस्पेक्टर ऋषि। और इस सीरीज़ को दोस्तों साउथ इंडियन लैंग्वेजेस के साथ साथ हिंदी डब लैंग्वेज में भी रिलीज़ किया जाएगा। सीरीज़ आपको ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मार्च से amazon prime वीडियो के प्लेटफॉर्म पे देखने को मिल जाएगी।
और इसी के साथ हार्ट ऑफ अ हंटर, ये एक थ्रिलर एडवेंचर मूवी है जिसे नेटफ्लिक्स के प्लेटफॉर्म पे उनतीस मार्च से रिलीज़ किया जाएगा। वहीं लग्न कलोल, ये एक मराठी मूवी है जो अपना OTT प्रीमियर करेगी ट्वेंटी नाइन्थ मार्च से आपको प्राइम वीडियो के प्लेटफॉर्म पे लग्न कलोल देखने को मिल जाएगी। और इसी के साथ दोस्तों बड़ा रिलीज होने जा रहा है पटना शुक्ला मूवी का, जिस जो कि रवीना टंडन का एक कोर्ट रूम ड्रामा है, जिसकी लीड में आपको रवीना टंडन के साथ साथ सतीश कौशिक, मानव विज और चंदन रॉय सान्याल जो कि अपने बप्पा स्वामी हैं आश्रम से, ये भी देखने को मिलेंगे। मूवी दोस्तों पटना शुक्ला जो है वो रिलीज होगी ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मार्च को डिस्नी प्लस हॉटस्टार पे और इसके ट्रेलर ऑलरेडी आउट हो चुका है। इसी के साथ प्रेमालू, ये एक मलयालम मूवी है जो डिस्नी प्लस हॉटस्टार पे उनतीस मार्च से रिलीज होगी। वहीं Renegade Nell action adventure movie है जिसे इंग्लिश में डिस्नी प्लस हॉटस्टार पे ट्वेंटी नाइन्थ मार्च से रिलीज कर दिया जाएगा रेनेगेड नेल को। वहीं वेग्स ऑफ फियर, ये एक फ्रेंच मूवी है जो इंग्लिश लैंग्वेज में नेटफ्लिक्स के प्लेटफॉर्म पे ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ मार्च को रिलीज हो जाएगी। इसी के साथ दोस्तों the great Indian Kapil show, जो कि एक कॉमेडी स्टेज ड्रामा है जिसमें वापसी करने जा रहे हैं दोस्तों अब सुनील ग्रोवर, कृष्णा, कीकू शारदा सब वापस आएंगे और कपिल शर्मा शो आप भी देख पाएंगे और आप देख पाएंगे दोस्तों इस थर्टीएथ ऑफ मार्च से रिलीज़ हो जाएगा दोस्तों नेटफ्लिक्स के प्लेटफॉर्म पे। तो दोस्तों ये वो कंटेंट है जो अभी तक कंफर्म्ड है, जो मैंने आपके साथ शेयर कर लिया है, लेकिन अगर आप चैनल पे बने रहोगे तो जो नई कंफर्मेशन आएंगी वो भी मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा। तो ये था एक quick update. Until I get back to the next video, it's goodbye from TubeTALK.